नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube परिवार RS_STUDYTRICK परिवार में। और हम लेकर आए हैं गणित के पांच मोस्ट important question जो बार बार प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और आगामी सभी परीक्षाओं की दृष्टि से बेहद ही इम्पोर्टेंट साबित होने वाले हैं। इन सभी प्रश्नों को हम ट्रिक के साथ कुछ ही सेकंडों में हल करेंगे। तो क्वेश्चनों की शुरुआत से पहले यदि आप इन सभी क्वेश्चनों की पीडीएफ फाइल तथा अनेक प्रकार के नोट्स पाना चाहते हैं तो आज ही हमारे TELEGRAM चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की पल पल की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया गया है। एक नाव आठ घंटे में धारा के विपरीत दिशा में 40 किलोमीटर चलती है तथा छह घंटे में धारा के अनुकूल दिशा में 36 किलोमीटर चलती है, तो शांत जल में नाव की चाल क्या होगी? देखिए ऐसी स्थिति में हमें क्या करना है, धारा के विपरीत दिशा में नाव की चाल क्या है और धारा के अनुकूल दिशा में नाव की चाल क्या है, दोनों दी गई है तो दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एक तो शांत जल में नाव की चाल और एक धारा की चाल। ठीक है, दोनों क्वेश्चनों को हम किस प्रकार हल करेंगे, पहले इन दोनों चालों को ज्ञात कर लेते हैं। छः घंटे में छत्तीस किलोमीटर चलती है तो चाल क्या हो जाएगी, दूरी बटा समय छत्तीस बटे छः, तो धारा के अनुकूल दिशा में हो जाएगी ये छः छंगे छत्तीस। ठीक है, छः किलोमीटर प्रति घंटा धारा के अनुकूल दिशा में, और विपरीत दिशा में क्या हो जाएगी, आठ घंटे में चालीस किलोमीटर चलती है तो चालीस बटे आठ। ठीक है, आठ पंजे कितना हो जाएगा, चालीस। धारा के अनुकूल दिशा में चाल दी गई छः किलोमीटर प्रति घंटा और धारा के प्रतिकूल दिशा में दी गई है पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, अब हमें यदि शांत जल में नाव की चाल पूछे तो हमें क्या करना, दोनों को जोड़ना और दो का भाग देना। और यदि धारा की चाल पूछे तो हमें क्या करना, दोनों का अंतर निकालना, दो का भाग देना। शांत जल में नाव की चाल पूछा, दोनों को जोड़ दो, छः और पाँच कितने हो जाएंगे, छः प्लस पाँच बट्टे दो, छः और पाँच ग्यारह में दो का भाग देंगे तो कितने हो जाएंगे, पाँच दशमलव पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, साढ़े पाँच किलोमीटर प्रति घंटा होगी शांत जल में नाव की चाल। और यदि इसी जगह हमसे पूछा जाए कि धारा की चाल क्या होगी तो दोनों का अंतर छः और पाँच का अंतर कितना होगा, एक, एक में भाग देना किसका, दो का, एक में दो का भाग देंगे तो कितनी हो जाएगी, जीरो पॉइंट पाँच किलोमीटर प्रति घंटा होती। क्या होती, धारा की चाल होती। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया कि एक दुकानदार ने पच्चीस रुपये प्रति किलोग्राम तथा चौंतीस रुपये प्रति किलोग्राम वाली चीनी को मिलाकर उनतीस रुपये प्रति किलोग्राम की दर से बेचता है, तो बताओ इसने इस मिश्रण को किस अनुपात में मिलाया। ठीक है, तो एक तो चीनी है उसके पास पच्चीस रुपये प्रति किलोग्राम की, दूसरी है उसके पास चौंतीस रुपये प्रति किलोग्राम की, और मिश्रण कितने में बेचता है, उनतीस रुपये प्रति किलोग्राम का। अब आपको अनुपात निकालना, ठीक है, इन दोनों का अंतर निकालिए, कितना हो जाएगा, पच्चीस और उनतीस का अंतर, पच्चीस और उनतीस का अंतर हो जाएगा चार, तो इसके नीचे लिख दीजिए। ठीक है, इन दोनों का अंतर निकालिए, उनतीस और चौंतीस का कितना हो जाएगा, पाँच, तो पाँच अनुपात चार इसका right answer option number A हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पिता अपने पुत्र से उम्र में पाँच गुना बड़ा है, पंद्रह वर्ष बाद वह अपने पुत्र से उम्र में दो से एक बटे दो गुना बड़ा हो जाएगा, पिता की वर्तमान आयु क्या होगी? देखिए उम्र में पाँच गुना बड़ा है, मतलब पिता पाँच वर्ष का है तो पुत्र एक वर्ष का होगा, या पुत्र एक वर्ष का है तो पिता पाँच वर्ष का हो जाएगा, यही होगा पाँच गुना बड़ा। अब इसका मतलब क्या होगा, दो से एक बटे दो का ये मिश्र भिन्न है, साधारण भिन्न में बदलेंगे, दो दूने चार और एक पाँच बटे दो। अब दूसरा बोल रहा है कि यदि पुत्र दो वर्ष का है तो भी पिता कितना है, पाँच वर्ष का, ठीक है, परंतु कब है, पंद्रह वर्ष बाद। तो कल एक क्वेश्चन में आपको बताया था जो आय और बचत से संबंधित था, मैंने बताया था कि जब बराबर ही लाभ होता है बराबर ही हानि होती है, बराबर बचत होती है, या अनुपातों में बराबर अंतर होता है, या उम्र में बराबर। पंद्रह वर्ष बाद पिता की उम्र भी पंद्रह बढ़ेगी, पुत्र की भी पंद्रह बढ़ेगी, दोनों की बराबर हो रही है, तो हमें क्या करना है, सीधा सीधा वज्र गुणा करवाना है। पाँच दूने कितना हो जाएगा, दस, पाँच एकम पाँच। अब आपको क्या करना है, नए अनुपात का अंतर या बाद वाले अनुपात का अंतर कितना हो जाएगा, पाँच और दो का अंतर तीन, बट्टे क्या करना है आपको, वज्र गुणा का अंतर दस और पाँच का अंतर कितना हो जाएगा, दस और पाँच का अंतर हो जाएगा पाँच, और गुणा कमी या वृद्धि कितनी है, पंद्रह वर्ष बाद, तो पंद्रह वर्ष की वृद्धि हो जाएगी आय में, तो गुणा पंद्रह से, ठीक है, पंद्रह से पाँच कितनी बार कटेंगे, सॉरी पाँच से पंद्रह कितनी बार कटेगा, तीन बार कटेगा, तीन तीन कितने हो जाएंगे, नौ, तो एक का मान कितना होगा, नौ। पुत्र की वर्तमान उम्र कितनी है, नौ वर्ष है, तो पिता की कितनी हो जाएगी, पाँच गुना, तो नौ पंजे पैंतालीस वर्ष उम्र हो जाएगी पिता की। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एक सौ मीटर लंबी रेलगाड़ी बीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है। एक टेलीफोन के खंभे को पार करने में रेलगाड़ी कितना समय लेगी? तो जब रेलगाड़ी किसी व्यक्ति को, किसी बिंदु को या किसी खंभे को पार करती है तो दूरी क्या होगी, दूरी वही होगी जो रेलगाड़ी की लंबाई होगी। दूरी कितनी हो गई, सौ मीटर की रेलगाड़ी है तो सौ मीटर दूरी होगी। बीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है। अब आपको ऐसी स्थिति में इसे बदलना होगा मीटर प्रति सेकंड में, ठीक है। तो सौ बट्टे बीस और विपरीत में आपको क्या करना है, विपरीत में आपको करना है अठारह बट्टे पाँच से गुणा करवा देना है, ठीक है। जीरो से जीरो, दो से दस, पाँच बार, पाँच से पाँच कैंसिल, तो अठारह सेकंड में वह पार कर जाएगी। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन, दस गाय दस बोरी घास दस दिन में खाती है, बताओ बीस गाय बीस बोरी घास कितने दिन में खाएगी? बहुत अच्छा, ठीक है। आपको एक फॉर्मूले पर चलना, फॉर्मूला क्या है, एम डब्ल्यू टी, ठीक है, M W T man work time, ठीक है।
कितने व्यक्ति है, कितने कार्य है और कितने दिनों में करता है, ठीक है। यहाँ पे व्यक्ति की जगह हो जाएगा गाय, कितनी गाय है, दस गाय है, कितना कार्य है, दस बोरी घास है, ठीक है, और कितने दिन में खाती है, दस दिन में खाती है। नीचे भी वही सेम, कितनी गाय है, बीस गाय है, कितनी घास है, बीस बोरी घास है। यहाँ पे टाइम दिया नहीं गया, टी लिख दो, अक्स लिख दो, जो भी आपकी मर्जी आए लिख दो, ठीक है। इस प्रकार वी शेप में आप गुणा करवाओ और जो बचे उसका भाग दे दो, ठीक है। तो दस गुणा बीस गुणा दस भाग देना, वैसे ही काट सकते हैं, इस दस से यह दस कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे क्या बचेगा, दस गुणा बीस, तो बीस से बीस कैंसिल हो जाएगा, कितना बच जाएगा, दस। तो दस दिन में खाएगी। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, बी राइट हो जाएगा। तो ये थे आज के पांच मोस्ट important question. यदि क्वेश्चन अच्छे लगे हैं और तरीका भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की पल पल की अपडेट आप तक समय पर पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।